Hi everyone, हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में बात की थी types of distribution system पे, और अगरचे तो वो वीडियो आप देखना चाहें तो उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो की जो डिस्क्रिप्शन है उसमें मिल जाएगा। Today we are going to study centralized and decentralized distribution system. Distribution systems two types of mechanism पे वर्क करते हैं, या तो वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम सेंट्रलाइज्ड होगा या तो वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम डिसेंट्रलाइज्ड होगा। Centralized distribution system में तमाम तर डिसीजंस, चाहे वो सप्लाई चेन से रिलेटेड हो या चाहे वो डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड हो, वो सिंगल लोकेशन पे लिए जाते हैं। और सेंट्रलाइज सिस्टम में चंद ही वेयर हाउसेज जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं, बहुत ही minimal level of safety stock जो है वो बिल्डअप किया जाता है, ऑपरेटिंग कॉस्ट जो है वो लो होती है और साथ ही साथ जो टोटल सिस्टम कॉस्ट है वो भी कम होती है as compare to decentralize system. इसके कंपैरिजन में अगर हम डिसेंट्रलाइज सिस्टम को देखें तो डिसेंट्रलाइज सिस्टम में सप्लाई चेन से रिलेटेड डिसीजंस और डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड डिसीजंस जो हैं वो मल्टीपल लेवल्स पे लिए जाते हैं। डिसेंट्रलाइज सिस्टम में multiple level of warehouses और डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर्स और multiple number of warehouses and distribution centers जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं और आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट जो है वो हाई होती है। रीज़न is कि आपको मल्टीपल लेवल्स पे इन्वेंट्रीज बिल्डअप करनी पड़ती हैं और उनका सेफ्टी स्टॉक भी जो है वो बिल्डअप करना पड़ता है। तो इसी के साथ जो ओवरऑल सिस्टम कॉस्ट है वो भी हायर साइड पे होती है as compare to centralize system. Centralize system में आपका लीड टाइम जो है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाता है। रीज़न is कि प्रोडक्ट को लॉन्ग ट्रैवल करना पड़ता है from the point of storage to the point of delivery. वहीं इसके कंपैरिजन में चूंकि डिसेंट्रलाइज सिस्टम क्लोज होता है टू the customer, तो लीड टाइम जो है वो काफ़ी शॉर्ट होता है और जो आपकी आउटबाउंड ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो भी काफ़ी हद तक कम होती है as compare to centralize system. अब आप या आपकी ऑर्गेनाइजेशन सेंट्रलाइज सिस्टम को फॉलो करती है या डिसेंट्रलाइज सिस्टम को फॉलो करती है, ये टोटली डिपेंड करेगा कि आप किस लेवल की सर्विसेज अपने कस्टमर को प्रोवाइड करना चाहते हैं। आपके नज़दीक कॉस्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लीड टाइम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या कस्टमर की सेटिस्फेक्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अकॉर्डिंग टू your priorities और अकॉर्डिंग टू your फिजिबिलिटीज़ आप ये डिसाइड करते हैं कि आपने जो है वो सेंट्रलाइज सिस्टम फॉलो करना है या डिसेंट्रलाइज सिस्टम फॉलो करना है। I hope कि आज की वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ ज़रूर समझा होगा और इस टॉपिक से रिलेटेड अगरचे तो आपका कोई क्वेश्चन हो then you are welcome in the comment section.